हेलो गुड इवनिंग एक बार फिर से आप सबका स्वागत है 7 मिनट ट्रिक चैनल पे, जहां पे हम लोग हर दिन कोई ना कोई एक इंपॉर्टेंट ट्रिक सीखते हैं। संडे का जो दिन होता है शाम का, वो आप लोगों के लिए जीए और जीएस का रहता है। तो चलो ज़रा जल्दी से एक बार देख लेते हैं कि आज के सेशन में हम लोग कौन सी एक नई ट्रिक सीखने वाले हैं। अब देखो, सबसे पहले तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि मेरे जो पूरा शेड्यूल है वो आपको मिलता है वाईफाई स्टडी स्टूडियोज चैनल पर, जहाँ पे आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं हर दिन के करंट अफेयर्स के लिए सुबह सात से आठ बजे के लिए। इसके अलावा ग्यारह बजे आप लोगों को एसएससी का क्रैश कोर्स मिलता है। I hope कि ये शेड्यूल जो है उसका आपने स्क्रीनशॉट मार लिया होगा। अब एक काम कर दो, जल्दी से एक बार से लिंक को कॉपी करो और इसको शेयर कर दीजिए। देखिए 7 मिनट ट्रिक में हम लोग यहाँ पे आज डिस्कस क्या करेंगे, यूरोपियन कंपनीज के बारे में। देखिए, अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जब हम history पढ़ते हैं तो history में हमको डेट्स याद नहीं होती, और अगर याद हो भी जाती है तो दो दिन तीन दिन याद रहते हैं, चौथे दिन हम भूल ही जाते हैं। यही तो होता है ना। तो अभी जब history हम बात करेंगे ना, तो मॉडर्न history का जो सेक्शन है वो आपसे सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसमें हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, इंडिया के अंदर जितनी भी European Companies in India में आई थी, हमारे पूरे history के पूरा जो चैप्टर होता है ना, उसमें आपको यूरोपियन यूनियन के नाम से अगर आप देखोगे तो इंटरनेशनल रिलेशंस में भी आपको चैप्टर्स वगैरह मिलते हैं। तो यहाँ पे जितनी भी European Companies in India के अंदर आई थी उन सबको हम लोग डिस्कस करेंगे और देखते हैं कि इसकी कौन सी ऐसी ट्रिक है जिसमें हम लोग पूरा सीक्वेंस याद रखेंगे। कई बार क्या होता है कि हमें ये नहीं याद आ रहा होता है कि फ्रां-, जो फ्रेंच थे वो पहले आए थे या ब्रिटिशर्स पहले आए थे या डच पहले आए थे या फिर कौन पहले आया था। तो ये पूरा सीक्वेंस आपको इस पर्टिकुलर सेशन में मिलेगा। देखो, सबसे पहला तो अगर नाम देखा जाए तो नंबर वन यानी कि इंडिया में सबसे पहले कौन सी कंपनी आई थी, पोर्चुगीज से सबसे पहले कंपनी आई थी। देखो, पहला पॉइंट तो यहाँ पर ये बनता है कि इंडिया जो है उसको सोने की चिड़िया बोला जाता था। ये सब लोग जानते हैं कि इंडिया के अंदर उस टाइम पे जो रॉ मटेरियल है, जिसे हम कहते हैं कि कच्चा माल, बहुत ज़्यादा मिलता था और इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए पूरी तरीके से जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन है वो आपको यूरोप में देखने को मिला। ठीक है, चलो फाइन। अब नंबर वन पे जो इंडिया के अंदर आई थी कंपनी वो कहाँ से थी, पोर्तुगल से थी, या हम ये कह सकते हैं कि जो पोर्चुगीज थे वो सबसे पहले भारत में आए थे। अब यहाँ पे जो सबसे पहला पर्सन आया था, अब ये नाम तो आपको याद ही होगा, वास्को डी गामा। सबसे पहले इंडिया के अंदर आते हैं, कौन से कोस्ट पे आएंगे, कलिकट नाम का जो कोस्ट था वहां पर ही आते हैं। जेमोरिन का आपने नाम सुना होगा जो इनको स्वागत करते हैं, और ये कौन सी ईयर में आते हैं इंडिया के अंदर, 1498 में। तो नंबर वन पे कौन हो गया, पोर्चुगीज हो गए। चलो ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। अब Kochi was the early capital of the Portuguese. जब ये पोर्चुगीज भारत के अंदर आते हैं अपनी अलग अलग कंपनी लगाने के लिए, तो उस टाइम पे इनकी जो कैपिटल थी वो क्या थी, कोची थी। चलो फाइन। दूसरे नंबर पे आते हैं ब्रिटिशर्स। ब्रिटिशर्स तो अगर बात करो तो अलग अलग टाइम पे आए हैं, लेकिन अगर सबसे पहला देखा जाए कि सबसे पहली बार कभी इंडिया के अंदर आते हैं तो 1600 में इनकी सबसे पहले एंट्री होती है, और 1600 में भी कैप्टन हॉकिंस जो थे वो सबसे पहले भारत की यात्रा पे आते हैं और ये आके यहाँ पर एक फरमान वगैरह भी जारी करवाते हैं, जिसके बाद इंडिया के अंदर अलग अलग जगह पे इनकी जो ट्रेडिंग कंपनीज थी उनको लगाया गया था। तो सेकेंड नंबर पे कौन आता है इंडिया के अंदर, ब्रिटिशर्स आते हैं। अब जब ब्रिटिशर्स की कंपनी आती है तो ये ऑब्वियस सी बात है, इंडिया में आए हैं तो पहले वहां पे परमिशन भी तो लेंगे ना।
तो company received a royal charter, वहाँ की जो कंपनी थी उसको एक रॉयल चार्टर मिलता है, कहाँ से? क्वीन एलिजाबेथ वन से। और उसके बाद ही वो क्या करने आते हैं, इंडिया के अंदर आते हैं, क्योंकि उनको राइट दे दिया गया था कि आप ईस्ट में किसी भी जगह पे जाके वहाँ क्या कर सकते हो, ट्रेड कर सकते हो, व्यापार कर सकते हो। जब ये ब्रिटिशर्स इंडिया में सबसे पहले आए थे तब उनका कुछ ऐसा मोटिव नहीं था कि उनको यहाँ पे व्यापार करना है, तब तो वो नॉर्मल एक इंटेंसिटी से आए थे कि हाँ ठीक है थोड़ा बहुत ट्रेड हो जाएगा चलेगा। बट जब इनको पता चला कि यार इंडिया में तो इतनी सारी चीज़ें, तो इन्होंने इस चीज़ को धीरे धीरे करके और भी ज़्यादा बढ़ाते चले गए। नेक्स्ट अगर हम देखें थर्ड नंबर पे इंडिया में कौन आता है, डचेस आते हैं। अब डचेस की बात करोगे तो फाउंडेड देयर फर्स्ट फैक्ट्री, इन्होंने जो अपनी सबसे पहली फैक्ट्री लगाई थी वो कहाँ पे लगाई, मोस्टली पटनम, और ये कौन सी ईयर में, 1605। अच्छा, अगर हम ब्रिटिशर्स के केस में बात करें तो एक तो हो गई 1606, ठीक है, फिर आता है 1608 और फिर आता है 1616। तो ये सब चीज़ें जो है हम लोग history में पढ़ेंगे, जब history के क्लासेस होंगे तो उसमें इसको डिटेल में पढ़ेंगे। अभी हमें यहाँ पर सिर्फ ट्रिक सीखनी है। चौथे के बाद भैया देखो चौथा जो आया वो कौन थे, डैनिश थे। डैनिश की एंट्री होती है इंडिया के अंदर 1616 में, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इन्होंने जो अपनी सबसे पहली फैक्ट्री लगाई थी वो कहाँ लगी थी, तमिलनाडु के अंदर। कौन सी ईयर में, 1620 में इनके द्वारा सबसे पहले फैक्ट्री लगाई गई। तो ये चार नाम हम लोगों ने देखे। अब चार के बाद जो पांचवा नाम आ रहा है वो कौन सा है यहाँ पे, फ्रांस। फ्रांस का मतलब हो गया कि जो फ्रेंच कंपनीज थी वो इंडिया के अंदर आपको सबसे लास्ट में देखने को मिल रही हैं। और यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि इनका एक कॉन्फ्लिक्ट भी होता है, मतलब इन कंपनीज का एक विवाद भी होता है ब्रिटेन के साथ, क्योंकि ब्रिटेन तो पहले से इंडिया के अंदर यहाँ पे अपनी कंपनीज बढ़ाता जा रहा था, ग्रोथ करता जा रहा था, और जब यहाँ पे एक कोई नई कंपनी बाहर से आएगी तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पे विवाद तो बनेगा ही बनेगा। अब यहाँ आप देख सकते हो कि जब फ्रेंच आए थे यहाँ पे तो उनकी सबसे पहली कंपनी कौन सी ईयर में लगी, 1664 में। और उस टाइम पे अगर देखा जाए तो फ्रांस में कौन थे, लुइस, यानी कि किंग लुइस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे थे उस टाइम पे। चलो ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। तो ये यहाँ पे आपको नाम देखने को मिले। फाइन, टोटल कितने नाम हो गए, पांच नाम हुए। अब इसका यहाँ पे शॉर्ट ट्रिक क्या है, देखो अक्सर होता क्या है, आजकल हम लोग की फैमिलीज वैसी वाली हो गई हैं कि अगर बेटे ने कुछ बोला है तो पापा को सुनना ही पड़ता है। मम्मी तो ऐसे ही कन्विंस हो जाती हैं, लेकिन पापा को आजकल सुनना पड़ता है, है ना। लेकिन फिर भी भैया रिस्पेक्ट तो करना बनता ही, वरना आपको भी पता है फिर आगे क्या होगा। तो आप यहाँ पे इसको याद कर सकते हैं, पुत्र अड़ा डैड फंसे, सिंपल है। यहाँ पे देखो पुत्र से यहाँ पे क्या हो जाएगा, पोर्तुगल, या फिर हम पोर्तुगली बोल सकते हैं। अ से क्या हो जाएगा, ये जो अ लिखा हुआ है इससे क्या हो जाएगा, ब्रिटिशर्स हो जाएगा। उसके बाद जो ड लिखा है, डा से क्या होगा, यहाँ पे डच होगा। और यहाँ पे जो डैड लिखा है ना, मतलब जो हमारे फादर, जो हमारे पिताजी, जो हमारे पापा हैं, वो कौन हो जाएंगे यहाँ पे, डैनिश हो जाएंगे। और लास्ट में जो फंसे लिखा हुआ है इससे क्या हो जाएगा, फ्रांस हो जाएगा। तो पुत्र अड़ा और डैड फंसे, सिंपल सी बात है। यहाँ पे इतनी सी ट्रिक है, अगर इसको याद कर लोगे तो लाइफ जो है ना वो हकूना मटाटा हो ही जानी, क्योंकि ये जो सीक्वेंस होता है ना ये अक्सर हमसे एग्जाम में पूछा जाता है और हम उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो I hope कि ये चीज़ आपको समझ में आई होगी।
कैसी लगी जरा एक बार से कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। इसके अलावा आप में से जितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी तक ये बैच ज्वाइन नहीं किया है, जो आपका जीएस का प्रॉपर एक बैच शुरू होने जा रहा है 15 जुलाई से, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें अभी हम ज्योग्राफी स्टार्ट करेंगे, देन पॉलिटी, history, साइंस और पूरे साल भर का पुराना करंट अफेयर्स भी हम इसी पर्टिकुलर बैच में पढ़ा रहे हैं। आप में से जितने ऐसे लोग हैं जो इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं वो यहाँ पे कृति 10 कोड का यूज़ करके इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। उसमें आपको मिलेगा 10% ऑफ और साथ में मैथ्स, इंग्लिश और रीजनिंग ये भी आपको इसमें कवर हो जाएगा। आई होप कि चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब इसके बाद आपसे मुलाकात होगी कल सुबह 7 बजे के सेशन में, जहां पर हम लोग डिस्कस करते हैं पूरे दिन का करंट अफेयर वाईफाई स्टडी स्टूडियोज चैनल पर। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो उसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और सेशन को एक बार से लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं आप लोगों से अगली ट्रिक में अगले संडे को, लेकिन उसके साथ ही कल मुलाकात होगी सुबह 7 बजे। Till then bye bye and take care.